परमात्मा शिरी कृष्ण की वाणी गीता गुरू शिष्य समवाद है। अतह अर्जुन ने स्विकार किया कि शिष्यस्तेहं साधिमाम त्वाम प्रपन्नम। भगवन मैं आपका शिष्य हूँ, आपकी शरण हूँ, मुझे वोप देश दीजिए जिससे मैं परमश्रे को प्राप्थ हो जाओ। अतह उस परमगुरू के चरणों में गीता आरंभ करने से पूर्व ये स्तुति गुरुवंदना प्रस्तुत की जा रही है। ओम श्री सत्गुरुदेव भगवान की जाए। जाया सत्गुरुदेवं परमानंधं। आमारचरीरं आविकारी मेर्गुलम नीरमूलं दरी शूदं चातनशूलं माभाभाई सूरत निजा सोहं कली मलाखोहं जानमनमोहंद चर्दिभानी अमरा पुरमासि सबसुकराशि सबसुकराशि आनुभाव गंधिरा मति के धीरा आनुभाव गंधिरा आवतारी योगी अध्वैस्टा आनुभाव गंधिराश्टा आनुभाव नह conception नुभाव आसन माली श्री पर्माहं सस्वामी अंधर यामी आसन माली संसारी अंसन ही तकारी जगपगुधारी गर्माकारी कुपगारी से पंधर चलायो भर्मामीतायो रुपलकायो करतानी यह शिश्या है तेरो करतानी ओरो मोपरहे ओ प्राणधाली जायसादा गूरु देवं परमानंतं आमार शरी रम आमिकारी करता आमिकात तुडिम प्रोघफष्छूडं up-धर्माम खर्मादफष्वण कि ब्रादफड़ कारके रस्छूडं भावा भावारी ओम जय गुरुदेवा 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 जय गुरुद जया गुरु देवा, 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 जया महापुरुष ने समस्त वेदों का संकलन किया, वेदान्त शास्त्र का प्रवर्तन किया, महाभारत तथा भागवत जिनकी कृतियां हैं, उन्होंने शास्त्रों के रूप में किसी ग्रंथ को मान्यता दी, तो वो है भागवान श्री कृष्णोक्त गीता। तरह तरह की पूजा पद्धतियां परस पर विरोधी संगठन धर्म के नाम पर प्रचलित हैं, जबकि धर्म का लक्ष है एक परमात्मा की शोध। कल्यान स्वरूप वो परमात्मा एक है, उसे प्राप्त करने की निश्चित क्रिया का पालन धर्म है। जब परमात्मा एक है, उसे प्राप्त करने की क्रिया एक है, तो बहुत से पंथ क्यूँ। इसके समाधान के लिए प्रस्तुत है यथार्थ गीता का भावंश ये गीता कैसित। धर्म के सरल स्वरूप और उसकी प्राप्ति हेतु निर्धारित क्रिया का क्रमबद तथा पूर्ण विवरण युगेश्वर श्री क्रिश्णुक्त गीता है। विश्व के प्रत्येक महापुरुष ने जो कुछ भी साधन बताया है वो सब का सब तथा अनेक गोपनी स्थितियों का स्पष्टी करण अकेले गीता में है। इसलिए संपूर्ण मानवजाति के कल्यान का अतर की शास्त्र गीता है। महाभारत में संकेत है कि जब कौर्वों और पांडवों की सेनाएं आमने सामने खड़ी हो गई। तो संपूर्ण निशानतर कौर्वों में प्रवेश कर गए। और सभी देवता पांडवों में। इस कथन से महर्शि व्यास ने स्पष्ट कर दिया कि गीता के सभी पात्र देवता या असुर हैं तथा प्रतिकात्मक हैं। प्रतियक मनुष्य के अंतह करण में दैवी और आसुरी दो प्रकृतियां अनादिकाल से हैं। दैवी शक्तियों के सहयोग से जब मनुष्य अपने आत्म स्वरूप की ओर अग्रसर होता है, तो काम क्रोध, राग द्वेश, इत्यादी आसुरी वृत्तियां बाधा के रूप में आक्रमण करती हैं। उनका पार पाना ही वास्तविक युद्ध है। अर्जुन श्रे के लिए विकल था। उसकी द्रिष्टी में श्रे का उपाय था कुल धर्म, पिंडोदक क्रिया, वर्ण संकर से बचाव, कुल उक्षय से बचने के लिए युद्ध न करना इत्यादी। मात्र इतनी सी शंका के समाधान हे तु, भगवान को उसे 18 अध्याए गीता समझानी पड़ी। अंत में पूछा कि क्या तेरा मोह नश्ट हुआ। अर्जुन ने स्विकार किया कि भगवन मेरा मोह नश्ट हो गया और अब मैं वैसा ही करूँगा जैसा भगवान ने उपदेश दिया है। वस्तुता ये केवल अर्जुन की शंका नहीं थी, बलकि मानव मात्र की शंका है कि श्रेव क्या है, उसे कैसे प्राप्त करें। अठारहों अध्याय का अनुशीलन एवं नियमित पाठ नितान तावश्यक है। जिससे ब्रह्म विदी की स्मृती स्रिजित रहे, तथा बच्चों में भी इन कल्यानकारी संसकारों का स्रिजन हो सके। इस गीता ग्यान के बिना कोई भी मनुश्य उस ईश्वर के पत पर नहीं चल सकता। अक्षय सुख, शाश्वत शांती, लोक में सम्रिध्धी तथा मूल शंका समाधान हेतु इन कैसुटों का संकलन किया गया है। इसके नियमित श्रमन से संपूर्ण परिवार तथा स्वजन समुदाय को सुसंस्कृत करे। संसार में कहीं भी मनुश्य हो उसके लिए गीता सदैव अम्रित वाहनी है। गीता आपका शास्त्र है। गौरोव का विशय है कि पाँच हजार वर्ष से भी अधिक अंतराल के बाद श्री कृष्ण का यथार्थ गायन आपके सम्मुख है। जन्म जन्मांतर की रूडियों से ग्रस्त मस्तिश्क को स्वच्छ कर चिंतन के प्रशस्त पत पर चलने के लिए इन कैसटों का प्रसारण प्राता अवश्य करे। ओम श्री परमात्मने नमह यथार्थ गीता श्री मद भगवत गीता अथ प्रत्मों अध्यायः द्री द्राश्च उवच्छ धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सव मामका पांडवास्चईव किमकुर्वत संजय धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र में ये कत्र युद्ध की इच्छावाले मेरे और पांडव के पुत्रों ने क्या किया। अज्यान रूपी द्रित्राश्च और सैयम रूपी संजय अज्यान मन के अंतराल में रहता है। अज्यान से आवृत्त मन द्रित्राश्च जन्मान्द है। किन्तु सईयम रूपी संजय के माध्यम से ये देखता है, सुनता है, वो समझता है कि परमात्मा ही सत्य है, फिर भी जब तक इससे उत्पन्न मोह रूपी दुर्योधन जीवित है, इसकी दृष्टी सदैव कौरवों पर रहती है, विकारों पर ही रहती है। धर्म एक छेत्र है, जब हिर्दय देश में दैवी संपत्ति का बाहुल्य होता है, तो ये शरीर धर्म छेत्र बन जाता है, और जब इसमें आसुरी संपत्ति का बाहुल्य होता है, तो ये शरीर कुरुक शेत्र बन जाता है। कुरू अर्थात करो। ये शब्द आदेशात्मक है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं प्रकृति से उत्पन्न तीनों गुणों द्वारा परवश होकर मनुष्य कर्म करता है। वो क्षण मात्र भी कर्म किये बिना नहीं रह सकता। गुण उससे करा लेते हैं। तीनों गुण मनुष्य को देवता से कीट पर्यंत शरीरों में ही बांधते हैं। जब तक प्रकृति और प्रकृति से उत्पन्न गुण जीवित हैं तब तक कुरू लगा रहेगा। अतह जन्म मृत्यु वाला क्षेत्र विकारों वाला क्षेत्र कुरू क्षेत्र है। और परमधर्म परमात्मा में प्रवेश दिलाने वाली पुन्यमई प्रवर्तियों का क्षेत्र धर्मक्षेत्र है। पुरा तत्व विद्पंजाब में काशी प्रयाक के मध्य तथा अनेका अनेक स्थलों पर कुरुक्षेत्र की शोध में लगे है। किन्तु गीताकार ने स्वयम बताया है कि जिस क्षेत्र में ये युद्ध हुआ वो कहा है। इदम शरीरम कौनतेय ख्षेत्र मित्य भिधीयते। अरजुन ये शरीर ही ख्षेत्र है और जो इसको जानता है इसका पार पालेता है वो ख्षेत्रग्य है। आगे इन्होंने ख्षेत्र का विस्तार बताया। जिसमें दस इंद्रियां मन, बुद्धी, अहंकार, पाचों विकार और तीनों गुणों का वर्नन है। शरीर ही ख्षेत्र है, एक अखाड़ा है, इसमें लड़ने वाली प्रवृत्यां दो हैं, दैवी संपद और आशुरी संपद, पांडु की संतान और धृत्राष्ट की संतान, सजातिये और विजातिये प्रवृत्या। अनुभवी महापुरुष की शरण जाने पर इन दोनों प्रवृत्यों में संघर्ष का सूत्रपात होता है। ये ख्षेत्र ख्षेत्रग्य का संघर्ष है, और यही वास्तविक युद्ध है। विश्व युद्धों से इतिहास भरा पड़ा है। किन्तु उनमें जीतने वालों को भी शाश्वत विजय नहीं मिलती। ये तो आपसी बदले है। प्रकृति का सर्वत्हा शमन करके प्रकृति से परे की सत्ता का दिखदर्षन करना और उसमें प्रवेश पाना ही वास्तविक विजय है। यही एक ऐसी विजय है जिसके पीछे हार नहीं है। यही मुक्ति है जिसके पीछे जन्म मृत्यु का बंधन नहीं है। इस प्रकार अज्ञान से आच्छादित प्रत्येक मन संयम के द्वारा जानता है कि खेत्र खेत्रग्य के युद्ध में क्या हुआ अब जैसा जिसके संयम का उत्थान है वैसे वैसे उसे द्रिष्ट आती जाएगी संजय वाच द्रिष्टवातु पांडवा नीकम व्यूढम दुर्योधन स्तदा आचार्यम उपसंगम्य राजा वचनम अब्रवीद उस समय राजा दुर्योधन ने व्यू रचना युक्त पांडवों की सेना को देखकर द्रोणाचारी के पास जाकर ये वचन कहा दुएत के आचरण ही द्रोणाचारी है जब जानकारी हो जाती है कि हम परमात्मा से अलग हो गये हैं वहां उसकी प्राप्ति के लिए तडप पैदा हो जाती है तभी हम गुरु की तलाश में निकलते हैं दोनों प्रवृत्यों के बीच यही प्रात्मिक गुरु है यद्यपी बाद के सद्गुरु योगेश्वर श्री कृष्ण होंगे जो योग की स्थितिवाले होंगे राजा है दुर्योधन दुरु अर्थाद दूशित योधन अर्थाद वह धन आत्मिक संपत्ति ही स्थिर संपत्ति है उसमें जो दोश उत्पन करता है वो है मोह यह प्रकृति की ओर खीचता है और वास्त्विक जानकारी के लिए प्रेड़ा भी प्रदान करता है मोह है तभी तक पूछने का प्रशन भी है अन्यथा सभी पूर्ण ही है अतह व्यूह रचना युक्त पांडवों की सेना को देखकर अर्थाद पुन्य से प्रवाहित सजातिये वृत्तियों को संगठित देखकर मोह रूपी दुर्योधन ने गुरु द्रून के पास जाकर यह कार व्यूहाकार खड़ी की हुई पांडव पुत्रों की इस भारी सेना को देखी शाश्वत अचल पद में आस्था रखने वाला द्रिण मन ही द्रिष्ट द्यूम्न है यही पुन्यमई प्रवृत्तियों का नायक है साधन कठिन न मन कर टेगा साधन कठिन नहीं मन की द्रिण करता कठिन होनी चाहिए अब देखें सेना का विस्तार अत्रशूरा महेश्वासा भीमार जुनसमा युधी युयुधानो विराटश्च दुरुपदश्च महारतः इस सेना में महेश्वासा महान ईश में वास्दिलाने वाले भाव रूपी भीम अनुराग रूपी अर्जुन के समान बहुत से शूर्वी जैसे सात्वित्तारूपी सात्य की विराटः सर्वत्र ईश्वरी प्रवाह की धारणा महारती राजा दुरुपद अर्थात अचल स्थिति तथा ध्रिष्ट केतुष्चे कितानः काशि राजश्च वीर्यवान पुरुजित कुन्ति भोजश्च शैब्यश्च नरपुंगव ध्रिष्ट केतुष दृण करतव्य चे कितानः जहां भी जाए वहां से चित्त को खीच कर इष्ट में स्थिर करना काशि राजश्च काया रूपी काशि में ही वो साम्राज्च पुरुजित स्थूल सूक्ष्म और कारण शरीरों पर विजय दिलाने वाला पुरुजित कुन्ति भोज़ः करतव्य से भव पर विजय नरों में चैविय अर्थात सत्य व्यवार युद्धा मन्युष्च विक्रांतह उत्त मौजाश्च वीर्यवान सौभद्रो द्रवपदे आश्च सर्व एव महारथाह और पराक्रमी युधा मन्युष्च विज़ के अनुरूप मन की धारणा उत्त मौजाः शुब की मस्ती सुभद्रा पुत्र अभिमन्युष्च विजब शुब आधार आ जाता है तो मन भय से रहित हो जाता है ऐसा शुब आधार से उत्पन अभय मन ध्यान रूपी द्रौपदी के पाँचों पुत्र वातसल्य लावन्य सौम्यता स्थिर्ता सहरदैता सब के सब महारथी हैं साधन पद पर संपूर्ण योग्यता के साथ चलने की ख्षमताएं हैं इस प्रकार दुर्योधन ने पांडव पक्ष के 15-20 नाम गिनाए जो दैवी संपद के महत्व पूर्ण अंग हैं विजातिय प्रवृत्ति का राजा होते हुए भी मोह ही सजातिय प्रवृत्तियों को समझने के लिए बात ये करता हैं दुर्योधन अपना पक्ष संक्षेप में कहता है यदि कोई बाहे युद्ध होता तो अपनी फौज बढ़ा चढ़ा कर गिनाता विकार कम गिनाए गए क्योंकि उन पर विजय पाना है वे नाशवान है केवल पांच साथ विकार बताए गए जिनके अंतराल में बहरमुखी प्रवरत्ति विद्यमान है जैसे अस्माकम्तु विशिष्टाये तान्नि बोधद्वि जोत्तम नायकाममसैन्यस्य संग्यार्थम तान्ब्रवी मिते द्विजोत्तम हमारे पक्ष में जो जो प्रधान है उन्हें भी आप समझ ले आपको जानने के लिए मेरी सेना के जो नायक है उनको कहता हूँ बाहे युद्ध में सेनापति के लिए द्विजोत्तम संबोधन असामयिक है वस्तुतह गीता अंतह करण की दो प्रवृत्तियों का संगर्ष है जिसमें द्वैत का आचरण ही द्रों है जब तक हम लेश मात्रवी आराध्य से अलग है तब तक प्रकृति विद्धिमान है द्वैत बना है इस द्वी पर जय पाने की प्रेणा प्रथम गुरू द्रोंअचारी से मिलती है अधूरी शिक्षा ही पूर्ण जानकारी के लिए प्रेणा प्रदान करती है वो पूजा अस्थली नहीं वहां शौर्य सूचक संबोधन होना चाहिए विजाति ये प्रवरत्ति के नायक कौन-कौन है भवान भीश्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिन जयाह अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमद अत्तिस्त थैवच एक तो स्वयम आप द्वयत के आचरण रूपी द्रोणाचार्य है ब्रह्म रूपी पितामा भीश्म है ब्रह्म इन विकारों का उद्गम है अंत तक जीवित रहता है इसलिए पितामा है समूची सेना मर गई ये जीवित था शर्शय्या पर अचेत था फिर भी जीवित था ये है ब्रह्म रूपी भीश्म ब्रह्म अंत तक रहता है इसी प्रकार विजातिय कर्म रूपी कर्ण तथा संग्राम विजई क्रिपाचारिय है साधना वस्था में साधक द्वारा क्रिपा का आचरण ही क्रिपाचारिय है भगवान क्रिपाधाम है और प्राप्ति के पश्चात संत का भी वही स्वरूप है किन्तु साधन काल में जब तक हम अलग है परमात्मा अलग है विजातिय प्रवर्त्ति जीवित है मोह मई घिराव है ऐसी परिस्थिति में साधक यदी क्रिपा का आचरण करता है तो वो नश्ठ हो जाता है सीता ने दया की तो कुछ काल लंका में प्राइश्चिक करना पड़ा विश्वा मित्र दयार्द्र हुए पतित होना पड़ा योग सूत्रकार महर्शी पतंजली भी यही कहते हैं ते समाधा वुपसरगा व्युथाने सिद्ध यहा व्युथान काल में सिद्धियां प्रकट होती हैं वे वास्तव में सिद्धियां हैं किन्तु कैवल्य प्राप्ति के लिए उतनी ही बड़ी विग्ण हैं जितने काम, क्रोध, लोब, मोह, इत्यादि गोस्वामी तुलसी सिद्धास का भी यही निर्णे हैं माया अनेक विग्ण करती है रिद्धियां प्रदान करती है यहां तक कि सिद्ध भना देती है ऐसी अवस्था वाला साधक बगल से निकल भर जाए मरनासन रोगी भीजी उठेगा वो भले ठीक हो जाए किन्तु साधक उसे अपनी देन मा स्थान बैठे तो नश्ठ हो जाएगा एक रोगी के स्थान पर हजारों रोगी घेर लेगे भजन चिंतन का क्रम अवृज़ हो जाएगा और उधर बहगते-बहगते प्रकृति का बाहुल्य हो जाएगा यदि लक्षे दूर है और साधक कृपा करता है तो क्रिपा का अकेल आचरण ही समितिंजय समूची सेना को जीत लेगा इसलिए साधक को पूर्ति परियंत इससे सतर्क रहना चाहिए दया बिनुसंत कसाई दया करी तो आफत आई लेकिन अधूरी अवस्था में ये विजातिये प्रवरत्ति का दुर्धर्ष योद्धा है इसी प्रकार आसक्ति रूपी अश्वत्थामा, विकल्प रूपी विकर्ण और ब्रहम मई श्वास ही भूरी श्रवा है ये सभी बहर मुखी प्रवाह के नायक है अन्येच बहवः शूराह मदर्थे त्यक्त जीविताह नाना शस्त्र प्रहरणाह सर्वे युद्ध विशारदाह और भी बहुत से शूरवीर अनेक शस्त्रों से युक्त मेरे लिए जीवन की आशा को त्याग कर युद्ध में डटे हैं सभी मेरे लिए प्राण त्यागने वाले हैं किन्तु उनकी कोई ठोस गणना नहीं है अब कौन सी सेना किन भावों द्वारा सुरक्षित है इस पर कहते हैं अपर्याप्तम तदस्माकम बलम भीश्माभी रख्षितम पर्याप्तम त्विदमेते शाम बलम भीमाभी रख्षितम भीश्म द्वारा रक्षित हमारी सेना सब प्रकार से आजए है और भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है पर्याप्त और अपर्याप्त जैसे श्लिष्ट शब्द का प्रयोग दुर्योधन की आशंका को व्यक्त करता है अतह देखना है कि भीश्म कौन सी सत्ता है जिस पर कौरव निर्भर करते हैं तथा भीम कौन सी सत्ता है जिस पर दैवी संपद संपूर्ण पांडव निर्भर है दुर्योधन अपनी व्यवस्था देता है कि अयनेशुच सर्वेशु यथा भाग मवस्थिताह भीश्म मेवा भीरक्षन्तु भवन्त सर्वेवहि इसलिए सब मोर्चों पर अपनी अपनी जगा स्थित रहते हुए आप लोग सब के सब भीश्म की ही सब ओर से रक्षा करें यदि भीश्म हैं तो हम अजे हैं इसलिए आप पांडवों से न लड़कर केवल भीश्म की ही रक्षा करें कैसा योद्धा है भीश्म जो स्वयम अपनी रक्षा नहीं कर पा रहा है कौरवों को उसकी रक्षा व्यवस्था करनी पड़ रही है। यह कोई बाय योद्धा नहीं ब्रहम ही भीश्म है। जब तक भ्रहम जीवित है तब तक विजाती प्रवृतियां कौरव अजय है। अजय का ये अर्थ नहीं कि जिसे जीता ही न जा सके। बल्कि अजय का अर्थ दुरजय है। जिसे कठिनाई से जीता जा सकता हो। महा अजय संसार रिपु, जीत सकय सो बीर। यदि भ्रहम समाप्त हो जाए तो अविध्या अस्तित्व हीन हो जाए मोह इत्यादी जो आनशिक रूप से बचे भी हैं शीक्री ही समाप्त हो जाएंगे भीष्म की इच्छा मृत्युती इच्छा ही भ्र्म है इच्छा का अंत और भ्रम का मिटना एक ही बात है इसी को संद कबीर ने सरल्ता से कहा इच्छा काया, इच्छा माया, इच्छा जग उपजाया कह कबीर जे इच्छा विवर्जित, ताका पार न पाया जहां भरम नहीं होता, वो अपार और अव्यक्त है इस शरीर के जन्म का कारण इच्छा है इच्छा ही माया है और इच्छा ही जगत की उत्पत्ति का कारण है सो कामयत तदैक्षत बहुस्याम प्रजा ये ये इति कबीर कहते हैं जो इच्छाओं से सर्वता रहित हैं तिनका पार न पाया वे अपार अनंत असीन तत्व में प्रवेश पा जाते हैं योकामो निशकाम आप्तकाम आत्मकामो नतस्यप्राणा उत्क्रामंति ब्रह्म वसन ब्रह्मा प्येदि जो कामनाओं से रहित आत्मा में स्थिर आत्म स्वरूप है उसका कभी पतन नहीं होता वो ब्रह्म के साथ एक हो जाता है आरंभ में इच्छाएं अनंत होती है और अंततो गत्वा परमात्म प्राप्त की इच्छा शेश रहती है जब ये इच्छा भी पूरी हो जाती है तब इच्छा भी मिट जाती है यदि उससे भी बड़ी कोई वस्त होती तो आप उसकी इच्छा अवश्य करते जब उससे आगे कोई वस्तु है ही नहीं, तो इच्छा किसकी होगी? जब प्राप्त होने योग्ये कोई वस्तु अप्राप्त न रह जाये तो इच्छा भी समूल नश्ट हो जाती है और इच्छा के मिठते ही, ब्रहम का सरवता अंत हो जाता है यही भीश्म की इच्छा मृत्यु है भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है भाव रूपी भीम भावे विद्यते देवह भाव में वो क्षमता है कि अविदित परमात्मा भी विदित हो जाता है भाव वस्य भगवान सुख निधान करुना आयन श्री कृष्ण ने इसे श्रद्धा कहकर संबोधित किया है भाव में वो क्षमता है कि भगवान को भी वश्म कर लेता है भाव से ही संपूर्ण पुन्यमई प्रवरत्ति का विकास है ये पुन्य का संग्रक्षक है है तो इतना बलवान कि परमदेव परमात्मा को संभव बनाता है किन्तु साथ ही इतना कोमल भी है कि आज भाव है तो कल अभाव में बदलते देर नहीं लगती इश्ट में लेश मात्र भी तुरुटी प्रतीत होने पर भाव डगमगा जाता है पुन्यमई प्रवृत्ति विचलित होटती है इश्ट से संबंध तूट जाता है इसलिए भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की सेना जीतने में सुगम है महर्शी पतंजली का भी यही निरणय है स तु दीर्ग काल नैरंतर ये सतकारा सेवितो द्रिल भूमे है दीर्ग काल तक निरंतर शद्धा भक्ति पूरुवक किया हुआ साधन ही द्रिल हो पाता है इस प्रकार अपने बला बल का निर्णय लेका शंक ध्वनी हुई शंक ध्वनी पात्रों के पराक्रम की घोशना है कि जीतने पर कौन सा पात्रा आपको क्या देगा कौरवों में व्रिद प्रतापवान पितामा भीश्म ने उस दुर्योधन के हृदय में हर्श उत्पन करते हुए उच्छ स्वर से सिंग नाद के समान भयप्रद शंक बजाया सिंग प्रकृति से भयावा पहलू का प्रतीक है घोर जंगल के नीरव एकांत में शेर की दाड़ कान में पढ़ जाए तो रौंटे खड़े हो जाएंगे रदय कापने लगेगा यद्यपी शेर आपसे मीलों दूर है भय प्रकृति में होता है परमात्मा में नहीं वो तो अभय सकता है ब्रह्म रूपी भीश्म यदिविजई होता है तो प्रकृति के जिस भयारण्य में आप हैं उससे भी अधिक भय के आवरण में बांध देगा भय की एक परत और बढ़ जाएगी भय का आवरण घना हो उठेगा ये ब्रह्म इसके अत्रिक्त और कुछ नहीं दे सकेगा अतह प्रकृति से निवृति ही गंतव्य का मार्ग है संसार में प्रवृति तो भवा टवी है घोर अंधकार की छाया है इसके आगे कौर्वों की कोई घोशना नहीं है कौर्वों की ओर से कई बाजे एक साथ बजे किन्तु कुल मिलाकर वे भी भय ही प्रदान कर आते हैं इससे अधिक कुछ नहीं प्रत्येक विकार कुछ न कुछ भय तो देता ही है इसलिए उन्होंने भी घोशना की ततह शंखाश्च भेर्यश्च पनवानक गो मुखाह सहसैवाभ्य हन्यंत सशब्दस्तु मुलो भवत तदनंतर अनेक शंख नगारे ढोल और नर्सिंग हादि बाजे एक साथ ही बजे उनका शब्द भी बड़ा भयंकर हुआ भय का संचार करने के अत्रिक्त कौर्वों की कोई घोशना नहीं है बहिर मुखी विजाती प्रवृत्ती सफल होने पर मोह मैं बंधन और घना कर देती है अब पुन्यमई प्रवृत्तियों की ओर से घोशना आये हुई जिन में पहली घोशना योगेश्वर श्री कृष्ण की है इसके उपरांत श्वेत घोड़ों से युक्त जिन में लेश्मात्र कालिमा दोश नहीं है श्वेत सात्विक निर्मलता का प्रतीक है महति स्यंदने महान रत पर बैठे हुए योगेश्वर श्री कृष्ण और अर्जुन ने भी अलौकिक शंक बजाए अलौकिक का अर्थ है लोकों से परे मित्य लोग देव लोग ब्रह्म लोग जहां तक जन्म मरण का भए है उन समस्त लोकों से परे पारलौकिक पारमार्थिक स्थिति प्रदान करने की घोश्ण योगेश्वर श्री कृष्ण की है सोने चान्दी काठ का रथ नहीं रथ अलौकिक शंक अलौकिक अतह घोश्णा भी अलौकिक ही है लोकों से परे एक मात्र ब्रह्म है सीधा उससे संपर्क स्थापित कराने की घोश्णा है पांच जण्यम रिशी केशो देवदत्तम धनन जयह पौंड्रम दध्मव महाशंखम भीम कर्मा व्रिकोदरह रिशी केशा जो हृदय के सर्वस्व ग्याता है उन कृष्ण ने पांच जन्य शंक बजाया पांचों ग्यानेंद्रियों को पंच तनमात्राओं शब्द, स्पर्ष, रूप, रस, गंध के रसों से समेट कर अपने जन, भक्त कि श्रेणी में ढालने की खोशणा की विक्राल रूप से बहत्ती हुई इंद्रियों को समेट कर उन्हें अपने सेवक की श्रेणी में खड़ा कर देना हृदय से प्रेरक सदगुरु की देन है श्री कृष्ण एक योगेश्वर सदगुरु थे शिष्यस्तेहम भगवन मैं आपका शिष्य हूँ बाय विशय वस्तुओं को छोड़कर ध्यान में इश्ट के अद्रिक्त दूसरा न देखें दूसरा न सुनें न दूसरे का स्पर्ष करें ये सदगुरु के अनुभव संचार पर निरभर करता है देवदत्तम धनंजयह दैवी संपत्ति को अधीन करने वाला अनुराग ही अर्जुन है इश्ट के अनुरूप लगाव जिसमें विरह वैराग्य अश्रुपात हो गदगद गिरा नयन बह नीरा रोमांचो इश्ट के अतरिक्त अन्य विशय वस्तु का लेश मात्र टकराव न होने पाए उसी को अनुराग कहते है यदि ये सफल होता है तो परमदेव परमात्मा में प्रवेश दिलाने वाली दैवी संपत्त पर आधिपत्त के प्राप्त कर लेता है इसी का दूसरा नाम धनन्जय भी है एक धन तो बाहरी संपत्ती है जिससे शरीर निर्वाह की व्यवस्ता होती है आत्मा से इसका कोई संबंद नहीं है इससे परे स्थिर आत्मिक संपत्ती ही निज संपत्ती है व्रिह दारण्य कोप निशद में याग्य वल्क्य ने मैत्रेई को यही समझाया, कि धन से संपन्पृत्वी के स्वामित्व से भी अम्रितत्व की प्राप्ति नहीं हो सकती, उसका उपाए आत्मिक संपत्ति है। भयानक कर्म वाले भीन सेन ने पौंड्र अर्थात प्रीति नामक महाशंक पजाया। भाव का उदगम और निवास थान हिर्दय है। इसलिए इसका नाम व्रिकोदर है। आपका भाव लगाव बच्चे में होता है, किन्तु वस्तुता वो लगाव आपके हिर्दय में है, जो बच्चे में जाकर मूर्त होता है। ये भाव अथा और महान बल्शाली है। उसने प्रीति नामक महाशंक बजाया। भाव में ही वो प्रीति नीथ है। इसी लिए भीम ने पौन्ड प्रीति नामक महाशंक बजाया। भाव महान बल्वान है किन्तु प्रीति संचार के माध्यम से। हरी व्यापक सर्वत्र समाना प्रेम ते प्रकट हो ही मैं जाना। कुन्ती पुत्रो युधिष्ठिर नकुलह सह देवश्च सुघोश मनि पुश्पकव। कुन्ती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अनंत विजय नामक शंक बजाया। कर्तव्य रूपी कुन्ती और धर्म रूपी युधिष्ठिर। धर्म पर स्थिर्ता रहेगी, तो अनंत विजयम, अनंत परमात्मा में स्थित दिलाएगा, युद्धे स्थिरह, सह युदिष्ठिरह, प्रकृति पुरुष, खेत्र, खेत्रग्य के संगहर्ष में स्थिर रहता है, महान दुख से भी विजलित नहीं होता, तो एक दिन जो अनंत है, जिसका अन्त नहीं है, वो है परम तत्व परमात्मा, उस पर विजय दिला देता है, नियम रूपी नकुल ने सुघोश नामक शंक बजाया, जियो जियो नियम उन्नत होगा, अशुब का शमन होता जाएगा, शुब घोशित होता जाएगा, सत्संग रूपी सहदेव ने मड़ी पुश्पक शंक बजाया, मनीशियों ने प्रत्येक श्वास को बहुमूल्य मड़ी की संग्या दिये, हीरा जैसी स्वासा बातों में बीती जाए, एक सत्संग तो वो है जो आप सत्पुरशों की वानी से सुनते हैं, किन्तु यथार्थ सत्संग आंतरिक है, श्री कृष्ण के अनुसार आत्मा ही सत्य है, सनातन है चित्त सब और से सिमट कर आत्मा की संगत करने लगे यही वास्तविक सत्संग है ये सत्संग चिंतन, ध्यान और समाधि के अभ्यास से संपन होता है जियों जियों सत्य के सानिध्य में सुरत टिकती जाएगी सहित इंद्रियों का निरोध होता जाएगा जिस दिन सर्वता निरोध होगा वस्तु प्राप्थ हो जाएगी वाद्य यंत्रों की तरहा चित्त का आत्मा के स्वर में स्वर मिलाकर संगत करना ही सत्संग है बाह ये मणी कठोर है किन्तु श्वास मणी पुष्प से भी कोमल है पुष्प तो विक्सित होने या तूटने पर कुमलाता है किन्तु आप अगले श्वास तक जीवित रहने की गारंटी नहीं दे सकते किन्तु सत्संग सफल होने पर प्रत्येक श्वास पर नियंत्रन दिलाकर परमलक्ष की प्राप्ति करा देता है इसके आगे पांडवों की कोई घोषणा नहीं है किन्तु प्रत्येक साधन कुछ न कुछ निर्मलता के पथ में दूरी तै करता है आगे कहते हैं काश्यष्च परमेश्वास शिखंडीच महारथ ध्रिष्ट द्युम्नो विराटश्च साथ्यकिष्चा पराजित आगे काया रूपी काशी पुरुष्च जब सब और से मन सहित इंद्रियों को समेट कर काया में ही केंद्रित करता है तो परमेश्वास परम ईश में वास का धिकारी हो जाता है परम ईश में वास दिलाने में सक्षम काया ही काशी है काया में ही परम ईश का निवास है परमेश्वास का अर्थ श्रेष्ट धनुष्वाला नहीं बलकि परम धन इश धन वास है शिखा सूत्र का त्याग है शिखंडी है आजकल लोग सिर के बाल कटा लेते हैं और सूत्र के नाम पर गले की जन्यू अटा लेते हैं अगनी जलाना छोड़ देते हैं हो गया सन्यास उनका नहीं वस्तुतह शिखा लक्ष का प्रतीक है जिसे आपको पाना है और सूत्र है संस्कारों का जब तक आगे परमात्मा को पाना शेश है पीछे संस्कारों का सूत्रपात लगा हुआ है तब तक त्याग कैसा, सन्यास कैसा, अभी तो चलने वाले पथिक हैं, जब प्राप्तव्य प्राप्त हो जाए, पीछे लगे हुए संसकारों की डोर कट जाए, ऐसी अवस्था में ब्रह्म सर्वता शान्त हो जाता है, इसलिए शिखंडी ही ब्रह्म रूपी भीश्म का विना करता है, शिखंडी चिंतन पत की विशिष्ठ योग्यता है, महारथी है, ध्रिष्ट द्युम्न, द्रिण और अचल मन, तथा विराटा, सर्वत्र विराट ईश्वर का प्रसार देखने की क्षमता इत्यादी, दैवी संपद के प्रमुख गुण है, सात्वित्ता ही सात्य क सत्य के चिंतन की प्रवित्ति, अर्थात, सात्वित्ता यदि बनी है, तो कभी गिरावट नहीं आने पाएगी, इस संघर्ष में पराजित नहीं होने देगी अचल पद दायक दुपद और ध्यान रूपी द्रवपदी के पाँचों पुत्र, सहरदैता, वातसल्य, लावन्य, सौम्यता, इत्यादी साधन में महान सहायक महारती हैं, तथा बड़ी भुजा वाला अभिमन्यू, इन सबने प्रिथक प्रिथक शंक पजाए, भुजा कारिक खेत्र का प्रतीक है, जब मन भहे से रहित हो जाता है, तो उसकी पहुँच दूर तक हो जाती है, हे राजन, इन सबने अलग-अलग शंक बजाए, कुछ न कुछ दूरी सभी तय कराते हैं, इनका पालन आवश्यक है, इसलिए इनके नाम गिनाए, इसके अत्रिक्त कुछ दूरी ऐसी भी है, जो मन बुद्धी से परे है, भगवान स्वयम ही अंतह में विराज कर तय कराते हैं, इधर द्रिष्टी बनकर आत्मा से खड़े हो जाते हैं, और सामने स्वयम खड़ा होकर अपना परिचय करा लेते हैं सघोशो धार्त राष्ट्राणाम, रिदयानि व्यदारयत, नभश्च प्रिथिवीम चैव, तुमुलो व्यनुनादयन उस घोर शब्द ने आकाश और प्रिथ्वी को भी शब्दाय मान करते हुए, ध्रितराष्ट्र पुत्रों के हृदय विदीरन कर दिये, सेना तो पांडवों की ओर भी थी, किन्तु हृदय विदीरन हुए ध्रितराष्ट्र पुत्रों के वस्तुतह पांच जन्य दैवी शक्ति पर आधिपत्य, अनंत पर विजय, अशुब का शमन और शुब की घोषणा धारावाही होने लगे, तो कुरुक्षेत्र, आसुरी संपद, बहर मुखी प्रवृत्यों का हृदय विदीरन हो जाएगा उनका बल शनह शनह खीन होने लगता है, सर्वथा सफलता मिलने पर मोह मई प्रवृत्या सर्वथा शान्त हो जाती है अथव्यवस्थितां द्रिष्ट्वा, धार्तराष्ट्रांक पिध्वजाह, प्रवृत्ये शस्त्रसंपाते, धनुरुद्यम्यपांडवह, रिशीकेशं तदावाक्यम, इदमाह महीपते, सेनयोर उभयोर मद्ये, रथम स्थापय मेचुता संयम रूपी संजय ने अज्ञान से आवरित मन को समझाया कि हे राजन, उसके उपरांद कपी द्वजाह, वैराग्ये रूपी हनुमान, वैराग्ये ही द्वज है जिसका, द्वज राष्ट्र का प्रतीक माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं, द्वजा चंचल थी, इसलिए कपी द्वज कहा गया, किन्तु नहीं, यहां कपी साधारण बंदर नहीं, स्वयम हनुमान थे, जिन्होंने मान अपमान का हनन किया था, सममान निरादर आदर ही, प्रकृति की देखी सुनी वस्तुओं से, विशियों से राग का त्याग ही वैराग्य है, अतर वैराग्य ही जिसकी द्वजा है, उस अर्जुन ने व्यवस्थित रूप से धृतराष्ट पुत्रों को खड़े देख कर, शस्त्र चलने की तैयारी के समय, धनुष उठा कर, रिशी केशम, जो हृदय के सर्वस्व ज्याता है, उन योगेश्वर श्री कृष्ण से ये वचन कहा, हे अच्यूत, जो कभी च्यूत नहीं होता, मेरे रत को दोनों सेनाओं के बीच खड़ा करिये, यहां सार्थी को दिया गया आदेश नहीं, इश्ट सद्गुरु से की कई प्रार्थ ना है, किसलिए खड़ा करें। जब तक मैं इन स्थित हुए युद्ध की कामनावालों को अच्छी प्रकार देख न लूं, कि इस युद्ध के उद्योग में मुझे किनकिन के साथ युद्ध करना है। इस युद्ध व्यापार में मुझे किन-किन के साथ युद्ध करना है योद्ष्यमानान वेक्षेहम ये एतेत्रसमागताः धारतराश्ट्रस्य दुर्बुद्धे युद्धे प्रियचिकीर्शवः दुर्बुद्धी दुर्योधन का युद्ध में कल्यान चाहने वाले जो जो ये राजा लोग इस सेना में आए है उन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा इसलिए खड़ा करे मोह रूपी दुर्योधन मोह मई प्रवित्यों का कल्यान चाहने वाले जो जो राजा इस युद्ध में आये हैं उनको मैं देख लू संजय उवाच एव मुक्तोर हिशी केशो गुडा केशेन भारत सेन योर उभयोर मध्य स्थापईत वारतो तमम भीश्मद्रोण प्रमुखतह सर्वेशाम्च महीख्षितां वाच पार्थ पश्यतां समवेतान कुरूनिती संजय बोला निद्रा जयी अर्जुन द्वारा इस प्रकार कहे जाने पर खृदय के ग्याता श्री कृष्ण ने दोनों सेनाओं के बीच भीश्म, द्रोण और महीख्षितां शरीर रूपी प्रित्वी पर अधिकार जमाय हुए संपोर्ण राजाओं के बीच उत्तम रथ को खड़ा करके कहा कि पार्थ इन इकठे हुए कौर्वों को देख यहां उत्तम रथ सोने चांदी का रथ नहीं है संसार में उत्तम की परिभाषा नश्वर शरीर के प्रती अनकूलता प्रतिकूलता से की जाती है यह परिभाषा अपूर्ण है जो हमारे आत्मा, हमारे स्वरूप का सदैव साथ दे वही उत्तम है जिसके पीछे अनुत्तम मलिंता न हो तत्रा पश्यत स्थितान पार्थः पित्रे नथपिता महां आचार्यान मातुलान भ्रात्रिन उत्रान पवत्रान सक्हीन स्थथा श्वशुरान सुरिदश्चैव सेनयो रुभयो रपी इसके उपरांत अचूक लक्षवाले पार्थिव शरीर को रथ बनाने वाले पार्थ ने उन दोनु सेनाओं में स्थित पिता के भाईयों को पितामहों को आचारियों को मामाओं को भाईयों को पुत्रों को पौत्रों को मित्रों को श्वसुरों को और सुहिर्दों को देखा दोनों सेनाओं में अर्जुन को केवल अपना परिवार मामा का परिवार ससुराल का परिवार सुहिर्द और गुरुजन दिखाई पड़े प्रचलित गणना के अनसार अठाहरा अक्षोहिणी ठाई पौने तीन अरब के लगभग होता है जो आज के विश्व की जन संख्या के समकक्ष है इतने मात्र के लिए यदा कदा विश्व स्तर पर आवास खाद्य समस्या बन जाती है इतना बड़ा जन समूह अर्जुन के तीन चार रिष्टेदारों का परिवार मात्र था क्या इतना बड़ा भी किसी का परिवार होता है कदा भी नहीं ये हिरदय देश का चित्रन है तान समीक्ष सकाउं तेयह सर्वान बंधू नवस्थितान कृपया परया विष्टो विशीदन निदम अब्रवीत इस प्रकार खड़े हुए उन सम्पूर्ण बंधूं को देख कर अत्यंत करुणा से आवरित वो कुंती पुत्र अर्जुन शोक करता हुआ बोला अर्जुन उवाज द्रिष्ट्वेमं स्वजनं क्रिष्ण युयुच्छुं समुपस्थितं सीधन्तिमम गात्राणी मुखन्च परिशुष्ष्टे वेपथुष्च शरीरे में रोमहर्षष्च जायते हे क्रिष्ण इस युद्ध की इच्छा वाले खड़े हुए स्वजन समुदाय को देखकर मेरे अंग शिथिल हुए जाते हैं मुख सूखा जाता है और मेरे शरीर में कंब तथा रोमान छो रहा है इतना ही नहीं हाथ से गांडीव गिरता है तो अचा भी जल रही है अर्जुन को जवर्सा हो आया संतप्थ हो उठा कि ये कैसा युद्ध है जिसमें स्वजन ही खड़े है अर्जुन को ब्राम हो गया वो कहता है अब मैं खड़ा रह पाने में भी अपने को असमर्थ पा रहा हूँ अब आगे देखनी की सामर्थ है नहीं है निमित्तानिच पश्चामी विपरीतानी केशव नच श्रेयोनु पश्चामी अत्वा स्वजन माहवे हे केशव इस युद्ध का लक्षण भी विपरीत ही देखता हूँ युद्ध में अपने कुल को मार कर परम कल्याण भी नहीं देखता हूँ कुल को मारने से कल्याण कैसे होगा नकांशे विजयं क्रिष्ण नच राज्यं सुखानी चा किन्डू राज्ये न गोविन्द किम्भो गैर जीविते नवा संपूर्ण परिवार युद्ध के मुहाने पर है इन्हें युद्ध में मार कर विजये विजये से मिलने वाला राज्ये और राज्ये से मिलने वाला सुख अर्जुन को नहीं चाहिए वो कहता है हे शिरी कृष्ण मैं विजये नहीं चाहता राज्य तथा सुख भी नहीं चाहता हे गोविंद हमें राज्य या भोग अथ्वा जीवन से भी क्या प्रयोजन है क्यूं ये शामर्थे कांख्षितन्नों राज्यम भोगा सुखानिच हमें जिनके लिए राज्य भोग और सुखादिक इच्छित हैं वे ही परिवार जीवन की आशा त्याक कर युद्ध के मैदान में खड़े हमें राज्य इच्छित था तो परिवार को लेकर भोग सुख और धन की पिपासा थी तो स्वजन और परिवार के साथ उन्हें भोगने की थी किन्तो जब सब के सब प्राणों की आशा त्याक कर खड़े हैं तो मुझे सुख राज्य भोग नहीं चाहिए ये सब इनहीं के लिए प्रियत हैं इनसे अलग होने पर हमें इनकी आवश्यक्ता नहीं है जब तक परिवार रहेगा तब तक ये वासनाएं भी रहती हैं जोपड़ी में रहने वाला भी अपने परिवार मित्र और स्वजन को मार कर विश्व का सामराजिस्वीकार नहीं करेगा अर्जुन यही कहता है, कि हमें भोग प्रिय थे, विजय प्रिय थी, किन्तु जिन के लिए थी, जब वे ही नहीं रहेंगे, तो भोगुं से क्या प्रयोजन? इस युद्ध में मारना किसे है? आचार्या, पितरा, पुत्राह, तथैवच पिता महाह, मातुला, श्वशुरा, पौत्राह, शाला, संबंधिनस तथा। इस युद्ध में दाऊ, चाचे, लड़के और इसी प्रकार दादा, मामा, श्वशुर, पोते, साले, तथा समस्त संबंधी ही हैं। एतान नहन्तु मिछ्छामी, ग्नतो पिमधु सुधन, अपित्रै लोक्य राज्यस्य, एतो किन्नु मही कृते। ए मधु सुधन, मुझे मारने पर भी, अत्वा तीन लोक के राज्य के लिए भी, मैं इन सब को मारना नहीं चाहता। फिर पृत्वी के लिए कहना ही क्या। अठाहरे अक्षवणी सेना में, अर्जुन को अपना परिवार ही दिखाई पड़ा। इतने अधिक स्वजन वास्तों में क्या हैं। वस्तुत है अनुराग ही अर्जुन है। भजन के आरंभ में प्रत्येक अनुरागी के समक्ष यही समस्या रही है। सभी चाहते हैं कि हम भजन करें। उस परमसत्य को पाले। जाने किन्तु कि अनुभवी सद्गुरू के संग्रक्षण में कोई अनुरागी जब खेत्र खेत्रग्य के संगर्ष को समझता है कि हमें किन से लड़ना है तो वो हताश हो जाता है वो चाहता है कि हमारे पिता का परिवार ससुराल का परिवार मामा का परिवार सुहरद मित्र और गुर्जन साथ रहे सभी सुखी रहें और इन सब की व्यवस्था करते हुए हम परमात्म स्वरूप की प्राप्ति भी कर ले किन्तु जब वो समझता है कि आराधना में अगरसर होने के लिए परिवार छोड़ना होगा इन सम्मंधों का मोह समाप्त करना होगा तो वो अधीर हो उड़ता है पूज्य महराज जी कहा करते थे मरना और साधु होना बराबर है साधु के लिए स्रिष्टी में दूसरा कोई जीवित है भी किन्तु घारवालों के नाम पर कोई नहीं है यदि कोई है तो लगाव है मोह समाप्त कहां हुआ जहां तक लगाव है उसका पूर्ण त्याग उस लगाव के सास्तित्व मिटने पर ही उसकी विजए है इन संबंधों का प्रसार ही तो जगत है अन्यथा जगत में हमारा क्या है तुलसिदास कह चिद विलास जग बूज़त बूज़त बूज़ है मन का प्रसार ही जगत है योगेश्वर कृष्ण ने भी मन के प्रसार को ही जगत कहकर संबोधित किया जिसने इसके प्रभाव को रोक लिया उसने चराचर जगत ही जीत लिया केवल अरजुन अधीर था ऐसी बात नहीं है अनुराग सबके हिर्दय में है प्रत्येक अनुरागी अधीर होता है उसे संबंधी याद आने लगते हैं पहले वो सोचता था कि भजन से कुछ लाब होगा तो ये सब सुखी होंगे इनके साथ रहकर उसे भोगेंगे जब ये साथ ही नहीं रहे तो सुख लेकर क्या करेंगे अरजुन की द्रिष्टी राज्य सुख तक ही सीमित थी वो त्रिलोकी के सामराज्य को ही सुख की पराकाश्ठा समझता था इसके आगे भी कोई सत्य है इसकी जानकारी अरजुन को अभी नहीं है निहत्यधार्त राष्ट्राम्नह काप्रीति स्याज्यनार्दन पापमेवाश्रय दस्मान अत्वैतानात ताईनह हे जनार्दन ध्रित राष्ट्र के पुत्रों को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी जहां ध्रित राष्ट्र अर्था ध्रिष्टता का राष्ट्र है उससे उत्पन मोह रूपी दुर्योधन इत्यादी को मार कर भी हमें क्या प्रसनता होगी इन आतताईयों को मार कर हमें पाप ही तो लगेगा जो जीवन यापन के तुछ लाब के लिए अनीती अपनाता है वो आतताई कहलाता है किन्तु वस्तुता है इससे भी बड़ा आतताई वो है जो आत्मा के पत में अवरोध उत्पन्य करता है आत्म दर्शन में बाधक, काम, क्रोध, लोब, मोह, आधिका समूह ही आतताई है तस्मान नारहा वयम हन्तुं धार्तराश्ट्रान स्वबांधवान इससे है माधव, अपने बांधव धृत्राश्ट्र के पुत्रों को मारने के लिए हम योग्ये नहीं है स्वबांधव कैसे? वे तो शत्रु थे ना? वस्तुता शरीर के रिष्टे अज्ञान से उत्पन होते हैं ये मामा है, ससुराल है, स्वजन समुदाय है, ये सब अज्ञान ही तो है जब शरीर ही नश्वर है, तब इसके रिष्टे ही कहा रहेंगे मोह है, तब ही तक सुहृत है, हमारा परिवार है, हमारी दुनिया है मोह नहीं, तो कुछ भी नहीं इसी लिए वे शत्रुभी अर्जुन को स्वजन दिखाई पड़े वो कहता है कि अपने कुटुम्ब को मार कर हम कैसे सुखी होंगे यदि अज्ञान और मोह न रहे, तो कुटुम्ब का अस्तित्व न हो ये अज्ञान ज्ञान का प्रेरक भी है भरत्री हरी, तुलसी, इत्यादी अनेक महान भावों को वैराग्य की प्रेर्णा पत्नी से मिली तो कोई सौतेली मा के व्यावार से खिन होकर वैराग्य पत पर अग्रसर हुआ दिखाई देता है यद्यप्यते नपश्यंति लोभो पहत चेत सहा कुलक्षयक्रितं दोशं मित्रद्रोहे चपातकं यद्यप्य लोब से ब्रश्ट चित्थ हुए ये लोग कुल नाश के दोश और मित्रद्रोह के पाप को नहीं देखते हैं ये उनकी कमी है फिर भी कथम नगेयमस्माभि पापादस्मानिवर्तितुं कुलक्षयक्रितं दोशं प्रपश धिर जनार्दन कुल नाश से होने वाले दोशों को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए मैं हिपाप करता हूँ ऐसी बात नहीं आप भी भूल करने जा रहे हैं कृष्ण पर भी आरोप लगाया अभी वो समझ में अपने को कृष्ण से कम नहीं मानता प्रत्येक नया साधक सद्गुरू की शरण जाने पर इसी प्रकार तरक करता है और अपने को जानकारी में कम नहीं समझता यही अरजुन भी कहता है कि ये भले न समझें किन्तु हम आप तो समझदार हैं कुल नाश के दोशों पर हमें विचार करना चाहिए कुल नाश में दोश क्या है? कुलक्षय प्रणशन्ति कुल धर्मा सनातना धर्मे नश्टे कुलम कृच्णम अधर्मो भिभवत्युत कुल के नाश होने से सनातन कुल धर्म नश्ट हो जाते हैं अरजुन कुल धर्म कुलाचार को ही सनातन धर्म समझ रहा था धर्म के नाश होने पर संपोर्ण कुल को पाप भी बहुत दबा लेता है अधर्मा भिभवात कृष्ण प्रदुष्यंति कुलस्त्रियह स्त्रीशु दुष्टासु आर्ष्णियह जायते वर्ण संकरह हे कृष्ण पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की स्त्रिया दूशित हो जाती है हे वाश्रणे स्त्रियों के दूशित होने पर वर्ण संकर उत्पन होता है अर्जुन की मान्यता थी कि कुल की स्त्रियों के दूशित होने से वर्ण संकर होता है किन्तु श्री कृष्ण ने इसका खंडन करते हुए आगे बताया कि मैं अथ्व स्वरूप में स्थित महापुरुष यदि आराधना क्रम में भ्रम उत्पन्न कर दे तब वर्ण संकर होता है वर्ण संकर के दोशों पर अर्जुन प्रकाश डालता है संकरो नरकाईव कुल घ्रानाम कुलस्यच पतन्ति पितरो ये शाम लुपतपिंडो दकक्रिया वर्ण संकर कुल घाती और कुल को नरक में ले जाने के लिए ही होता है लुपत होई पिंड क्रिया वाले इनके पितर लोग भी गिर जाते है वर्टमान नश्ठ हो जाता है अतीत के पितर गिर जाते हैं और भविश्य वाले भी गिरेंगे इतना ही नहीं दोशए रेतै कुल अघ्ञाना वर्ण संकर कारकई उत्साध्यनते जाती धर्मा कुल धर्मा अश्चशाश्वता इन वर्ण संकर कारक दोशों से कुल और कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाती धर्म नश्च्ट हो जाते हैं अर्जुन मानता था कि कुल धर्म सनातन है कुल धर्म ही शाश्वत है किन्तु श्री कृष्ण ने इसका खंडन किया और आगे बताया कि आत्मा ही सनातन शाश्वत धर्म है वास्तविक सनातन धर्म को जानने से पहले मनुष्य धर्म के नाम पर किसी ना किसी रूड़ी को जानता है ठीक इसी प्रकार अर्जुन भी जानता है जो कृष्ण के शब्दों में एक रूडी है हे जनारदन नश्ट हुए कुलधर्म वाले मनुश्यों का अनंत काल तक नरक में वास होता है ऐसा हमने सुना है कुलधर्म ही नहीं नश्ट होता बलके शाश्वत सनातन धर्म भी नश्ट हो जाता है जब धर्म ही नश्ठ हो गया, तो ऐसे पुरुष का अनंत काल तक नरक में निवास होता है, ऐसा हमने सुना है, देखा नहीं, सुना है अहो बत महत पापं, कर तुम व्यवसितावयं, यद राज्य सुखलो भेन, हम तुम स्वजनमुद्यताः अहो, शोक है कि हम लोग बुद्धिमान होकर भी बहान पाप करने को तैयार हुए हैं, राज्य और सुख के लोब से अपने कुल को मारने के लिए उद्यत हुए हैं अब ही अर्जुन अपने को कम ग्याता नहीं समझता, आरंब में प्रत्येक साधक इसी प्रकार बोलता है, महात्मा बुद्ध का कथन है कि, मनुष्य जब अधूरी जानकारी रखता है, तो अपने को महान ग्यानी समझता है, और जब आधे से आगे की जानकारी हासिल करने लगता है, तो अपने को महान मूर्क समझता है, ठीक इसी प्रकार अर्जुन भी अपने को ग्यानी ही समझता है, वो कृष्ण को ही समझाता है, कि उस पाप से परम कल्यान हो, ऐसी बात भी नहीं, केवल राज्य और सुख के लोब में पढ़कर, हम लोग कुल नाश करने को उद्यत हुए हैं, महान भूल कर रहे हैं, हम ही भूल कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं, आप भी भूल कर रहे हैं, एक धक्का कृष्ण को भी दिया, अंत में अर्जुन अपना निरणे देता है, यदि माम प्रतिकारम, अशस्त्रम शस्त्रपान यह, धार्तराश्ट्रारणे हन्यू, तन्मेक्षे मतरम भवेप यदि मुझ शस्त्र रहित, न सामना करने वाले को शस्त्रधारी ध्रतराश्ट के पुत्र रण में मारें, तो उनका वो मारना भी मेरे लिए अतिक कल्यान का रखोगा। इतिहास तो कहेगा कि अरजुन समझदार था, जिसने अपनी बली देकर युद्ध बचा लिया। लोग प्राणों की आहुतिदे डालते हैं कि भोले भाले मासूम बच्चे सुखी रहे, कुल तो बचा रहे, मनुश्य विदेश चला जाए, वैभव पूर्ण प्रासाद में रहे, किन्तु दो दिन बाद उसे अपनी छोड़ी हुई जोपड़ी याद आने लगती है, मोह इतना प्रबल होता है, इसी लिए अर्जुन कहता है कि शस्त्रधारी ध्रित्राश्ट के पुत्र मुझ न प्रतिकार करने वाले को रण में मार दे, तब भी वो मेरे लिए अतिकल्यान कारी होगा, ताकि लड़के तो सुखी रहे, संजय उवाच संजय बोला, कि रणभूमी में शोक से उद्विग्न मनवाला अर्जुन, इस प्रकार कहकर अर्बान सहिध धनश को त्याक कर रत के पिछले भाग में बैठ गया, अर्थात क्षेत्र-क्षेत्रग्य के संगर्ष में भाग लेने से पीछे हट गया, गीता क्षेत्र-क्षेत्रग्य के युद्ध का निरूपन है, यह इश्वरिय विभूतियों से संपन भगवत स्वरूप को दिखाने वाला गायन है, यह गायन जिस क्षेत्र में होता है वह युद्ध क्षेत्र शरीर है, जिसमें दो प्रवृतियां है, धर्मक्षेत्र और गुरक्षेत्र, उन सेनाओं का स्वरूप और उनके बल का आधार बताया, शंक ध्वनी से उनके पराक्रम की जानकारी मिली, तदनंतर जिस सेना से लड़ना है उसका निरीख्षण हुआ, जिसकी गणना अठारे अक्षाउणी अर्थात लगभग साड़े छे अरब कही जाती है, किन्तु वस्तुतह वे अनंत हैं, प्रकृत्वी के दृष्टि कोण दो हैं, एक इश्टोन मुखी प्रवृत्ति दैवी संपद, दूसरी बहिर मुखी प्रवृत्ति आसुरी संपद, दोनों प्रकृति ही हैं, एक इश्ट की ओर उन्मुख करती है, परमधर्म परमात्मा की ओर ले जाती है, और दूसरी प्रकृति में विश्वास दिलाती है पहले दैवी संपद को साध कर आसुरी संपद का अंत किया जाता है फिर शाश्वत सनातम परब्रम्ह के दिखदर्शन और उसमें स्थिति के साथ दैवी संपद की आवशक्ता शेश हो जाती है युद्ध का परिणाम निकल आता है अरजुन को सैन्य निरीक्षन में अपना परिवार ही दिखाई पड़ता है जिसे मारना है जहां तक संबंध है उतना ही जगत है अनुराग के प्रथम चरण में पारिवारिक मोह बाधक बनता है साधक जब देखता है के मधुर संबंधों में इतना विच्छेद हो जाएगा जैसे विध्धे ही नहीं तो उसे घबराहट होने लगती है स्वजना सक्ति को मारने में उसे अकल्यान दिखाई देने लगता है वह प्रचलित रूडियों में अपना बचाव ढूनने लगता है जैसा अरजुन ने किया उसने कहा कुल धर्म ही सनातन धर्म है इस युद्ध से सनातन धर्म नश्ट हो जाएगा कुल की स्थ्रियां दूशित होंगी वर्ण संकर पैदा होगा जो कुल और कुल घातियों को अनंतकाल तक नरक में ले जाने के लिए ही होता है अरजुन अपनी समझ से सनातन धर्म की रक्षा के लिए विकल है उसने श्री कृष्ण से अनुरोध किया कि हम लोग समझदार होकर भी ये महान पाप क्यों करें अर्थात श्री कृष्ण भी पाप करने जा रहे हैं अन्ततो गत्वा पाप से बचने के लिए मैं युद्धन नहीं करूँगा ऐसा कहता हुआ हताश अरजुन रत के पिछले भाग में बैठ गया खेत्र खेत्रग्य के संगर्ष से पीछे हड़ गया पीका कारू ने इस अध्याय को अरजुन विशाद योग कहा है अरजुन अनुराग का प्रतीक है सनातन धर्म के लिए विकल होने वाले अनुरागी का विशाद योग का कारण बनता है यही विशाद मन को हुआ था संशय में पढ़कर ही मनुष्य विशाद करता है उसे संदेह था कि वर्ण संकर पैदा होगा जो नरक में ले जाएगा सनातन धर्म के नश्ट होने का भी उसे विशाद था अतह संशय विशाद योग का सामान्य नाम करण इस अध्याय के लिए उपयुकत है अतह ओम तच्चदिती श्रीमत भगवद गीता सूप निशत्सु ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्णा अर्जुन समवादे संशय विशाद योगो नाम प्रथमो ध्याय है इस प्रकार स्वामी अलगळानन्कृत श्रीमत भगवद गीता के भाष्य यथार्द गीता का प्रथम अध्याय पूर्ण होता है अर्ण होता है